Hello friends, welcome back my YouTube channel health Rishi. मैं हूं आपका दोस्त ऋषिकेश और आज मैं इस Video में बात करने वाला हूं फंगल इन्फेक्शन के बारे में, जिसे दाद खाज या दिनाई के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, आज मैं इस Video में बात करने वाला हूं कि फंगल इन्फेक्शन क्या है और फंगल इन्फेक्शन होने का कारण क्या है, इसके लक्षण क्या है और इससे बचने का तरीका क्या है। तो दोस्तों, Video स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाले लेटेस्ट Video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर किए Video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, फंगल इन्फेक्शन को समझने से पहले हम समझ लेते हैं कि फंगस क्या होते हैं। तो फंगस भी एक प्रकार के रोगाणु होते हैं, जैसे बैक्टीरिया, वायरस होते हैं, उसी प्रकार फंगस भी एक प्रकार के रोगाणु होते हैं और फंगस के द्वारा फैलाए गए इन्फेक्शन को फंगल इन्फेक्शन कहते हैं। और ये इन्फेक्शन बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है, जैसे हाथ पैर के नाखून में या स्किन पर या बॉडी के किसी भी इंटरनल पार्ट में भी फंगल इन्फेक्शन देखने को मिल सकता है। दोस्तों, ज़्यादातर फंगल इन्फेक्शन स्किन पर देखने को मिलता है, जिसे दाद के भी नाम से जाना जाता है या दिनाई के भी नाम से जाना जाता है। दोस्तों, फंगल इन्फेक्शन से भारत के लगभग 50% लोग पीड़ित हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि फंगल इन्फेक्शन होने का कारण क्या है। तो फंगल इन्फेक्शन होने का सबसे बड़ा जो कारण होता है वो होता है मॉइस्चर, यानी नमी। अगर हमारे शरीर के किसी भी पार्ट में लंबे समय तक नमी बनी रहती है तो हमें फंगल इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांस होते हैं। पहला जो सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है कि बरसात के मौसम में देर तक भीग जाना या देर तक गीले कपड़े को पहने रहना, जिसके चलते हमारे शरीर में ज़्यादा देर तक नमी बनी रहती है। ये सबसे बड़ा कारण होता है फंगल इन्फेक्शन को फैलने का। दूसरा जो कारण होता है वो होता है कि गर्मी के मौसम में अधिक गर्मी के चलते ज़्यादा पसीना होता है, जिसके कारण हमारे कपड़े गीले हो जाते हैं और अगर ये गीले कपड़े हम देर तक पहने रह जाते हैं तो ये इन्फेक्शन ज़्यादा फैलता है। और इसका तीसरा जो कारण होता है वो होता है कि इम्यून सिस्टम का कमज़ोर होना। अगर हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर है तो हमें फंगल इन्फेक्शन होने का ज़्यादा खतरा होता है। और चौथा जो कारण होता है वो होता है कि अगर साफ सफाई पे ध्यान नहीं दिया जाता है तभी फंगल इन्फेक्शन फैलने का ज़्यादा चांस होता है। अगर किसी व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन है और उसके कपड़े या उसके बिस्तर अदर कोई भी व्यक्ति अगर यूज़ करता है तो उसको भी फंगल इन्फेक्शन होने का ज़्यादा चांस होता है। तो ये था कुछ कारण जिससे फंगल इन्फेक्शन फैलने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि फंगल इन्फेक्शन का लक्षण क्या होता है। पहला लक्षण होता है कि इन्फेक्टेड एरिया में खुजली या जलन होना। दूसरा जो लक्षण होता है वो होता है कि स्किन से लेयर का निकलना। अगला जो है वो होता है कि इन्फेक्टेड एरिया का रेड होना या छाले पड़ जाना। अगला जो है वो है कि खुजली के साथ रेड कलर का सर्किल बन जाना। अगला जो है वो है कि हाथ पैर का नाखून का सिकुड़ जाना या नाखून का झड़ना। अगला जो है वो है कि स्किन का ड्राइनेस या स्किन का क्रैक होना। सिर में फंगल इन्फेक्शन के कारण बालों का झड़ना। तो ये है फंगल इन्फेक्शन के कुछ लक्षण। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि फंगल इन्फेक्शन से बचने के उपाय क्या-क्या हैं।
तो फंगल इन्फेक्शन से बचने के लिए सबसे पहले हमको अपने खान पान यानी अपने आहार में बदलाव करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि कुछ ऐसे आहार होते हैं जिनके सेवन करने से फंगल इन्फेक्शन और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दोस्तों, फंगल इन्फेक्शन में अंडा, मछली, चिकन या बैगन इस तरह के भोज्य पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के भोज्य पदार्थ का सेवन करने से फंगल इन्फेक्शन और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बरसात के मौसम में फंगल इन्फेक्शन ज़्यादा होते हैं, क्योंकि नमी में फंगस बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करते हैं, तो इसलिए आपको नमी से बचना है। गर्मियों में सूती कपड़े पहने जिससे हमारे शरीर का जो नमी है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इससे आप नमी से बच सकते हैं। और बरसात में बालों को लंबे समय तक गीला न रहने दें, क्योंकि अगर लंबे समय तक बाल गीले रहेंगे तो वहाँ से भी फंगल इन्फेक्शन फैलने के चांस ज़्यादा होते हैं। और फंगल इन्फेक्शन से इन्फेक्टेड व्यक्ति से दूर रहें और उसके द्वारा यूज किए जाने वाले बिस्तर, कपड़े या टावल को यूज ना करें, इसके द्वारा भी फंगल इन्फेक्शन फैलने के ज़्यादा चांस होते हैं। तो दोस्तों, अभी तक हमने जो भी फंगल इन्फेक्शन से बचने का उपाय बताया है उसका बस एक ही उद्देश्य है कि नमी से आपको बचना है। अगर आप नमी से बचेंगे तो आपको फंगल इन्फेक्शन होने के चांस बहुत ही कम रहते हैं। तो दोस्तों, ये था फंगल इन्फेक्शन के बारे में, और फंगल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट के बारे में हम बताएंगे अगले Video में। तो दोस्तों, अगर आप लोग को ये Video हेल्पफुल लगा हो तो Video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे जो नए Video आएंगे वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो Video में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।